अयोध्या में रौनाही टोल प्लाजा पर पलटी डबल डेकर बस, हादसे में पंद्रह यात्री घायल, यात्रियों को इलाज के लिए जिला अस्पताल भेजा गया। थाना रौनाही क्षेत्र में हुआ हादसा।
ग्रेटर नोएडा में यमुना एक्सप्रेसवे पर हुआ दर्दनाक हादसा, नीचे पलटी बस, हादसे में एक की मौत, पंद्रह से ज्यादा घायल।
श्रावस्ती में कोहरे के कारण कई जगह हुए सड़क हादसे, रेलिंग तोड़कर सरयू नहर में गिरा ट्रक, तो वहीं नेपाल जा रही ट्रक खाई में पलटी। यूपीटी होटल के पास कोहरे के कारण कई गाड़ियां आपस में टकराईं।
सीतापुर में कोहरे के चलते वैन जी सी एम से टकराई, आठ लोग घायल, चार को किया गया लखनऊ रेफर। मिश्रिख कोतवाली इलाके के तसरवा मोड़ के पास हुआ हादसा।
प्रयागराज में शिवपाल सिंह यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर किया बड़ा ऐलान, कहा आजीवन सपा में रहेंगे, चाहे पद मिले या नहीं मिले, पद की कोई लालसा नहीं।
अब आजीवन हम इसी पार्टी में रहेंगे।
ये मुर्गी फार्म बना के हर महीने दो लाख कमाते हैं। हर दिन इसमें सिर्फ चार घंटे एक्स्ट्रा देते हैं। आपको भी ये सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
पद मिलेगा तो, नहीं मिलेगा तो, और फाइनल फाइनल है, यह हमारी पार्टी है।
फाइनल
शिवपाल यादव ने कहा, मेरे लिए पद कोई बड़ी चीज नहीं है, जो भी जिम्मेदारी मुझे मिलेगी मैं निभाऊंगा। साथ ही कहा, अखिलेश अच्छी भूमिका निभा रहे हैं।
नेता विरोधी दल भी मैं रह चुका हूँ, हाँ, नेता, और फिर देखिए अखिलेश भी नेता विरोधी दल हैं, तो वो अच्छी भूमिका निभा रहे हैं, हैं अच्छे हम बेहतर भूमिका निभा रहे हैं।
शिवपाल यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मुझे सपा को मजबूत करना है, आजीवन सपा के लिए संघर्ष करते रहेंगे।
भाजपा पर निशाना साधते हुए शिवपाल ने कहा कि भाजपा सरकार में लोकतंत्र की हत्या और जनता का उत्पीड़न हो रहा है, विपक्ष पर झूठे केस दर्ज हो रहे हैं, इस सरकार में भ्रष्टाचार का रिकॉर्ड टूट चुका है।
अखिलेश महंगाई है, भ्रष्टाचार है, मेरे समझ में सारे रिकॉर्ड इस सरकार ने भ्रष्टाचार में तोड़ दिए हैं। बिना पैसे के, बिना रिश्वत के कोई काम नहीं हो रहा है। किसी भी कार्यालय में चले जाइए, खुलेआम रिश्वत। तो इतना भ्रष्टाचार तो मैंने कभी देखा भी नहीं, सुना भी नहीं।
गोरखपुर में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनता दर्शन कार्यक्रम किया, लोगों की समस्याएं सुनी, अधिकारियों को समस्याओं के समाधान के निर्देश दिए।
जनता दर्शन से पहले सीएम योगी गौशाला भी गए, गायों की सेवा की और उन्हें चना और गुड़ खिलाया।
यूपी में कब होंगे निकाय चुनाव, इस पर हो सकता है तस्वीर साफ होगी। हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में निकाय चुनाव को लेकर आज फिर होगी सुनवाई।
ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी मामले में आज होगी सुनवाई। ज्ञानवापी परिसर में सर्वे के आदेश के खिलाफ याचिका पर सुनवाई होगी। अंजुमन इंतजामिया मसाजिद ने दाखिल की है रिवीजन याचिका।
लेवाना होटल पर कार्रवाई को लेकर हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में होगी सुनवाई। एल डी ए ने लेवाना होटल को गिराने के दिए थे निर्देश। होटल के मालिक ने कार्रवाई के खिलाफ हाईकोर्ट में दी थी याचिका।
पूर्व मंत्री गायत्री प्रसाद प्रजापति पर ई डी की कार्रवाई तेज। ई डी की चार सदस्यीय टीम ने महाराजपुर के पूर्वा मीर में करोड़ों की जमीन कब्जे में ली।
मुख्तार अंसारी की ई डी की रिमांड का सातवां दिन, आज भी ई डी मुख्तार अंसारी से करेगी पूछताछ। तेईस दिसंबर दो बजे तक ई डी की कस्टडी में रहेगा मुख्तार।
कैबिनेट मंत्री नंदगोपाल गुप्ता नंदी को एम पी एम एल ए court ने किया तलब। जानलेवा हमले के मुकदमे में इक्कीस दिसंबर को तलब हुए।
दो हज़ार चौदह लोकसभा चुनाव के दौरान नंदी और सपा समर्थक आपस में भिड़े। मामले में नंदी के खिलाफ मुट्ठीगंज थाने में केस हुआ दर्ज। दो हज़ार चौदह में नंदी ने Congress के टिकट पर लड़ा था चुनाव।
ये मुर्गी फार्म बना के हर महीने दो लाख कमाते हैं। हर दिन इसमें सिर्फ चार घंटे एक्स्ट्रा देते हैं। आपको भी ये सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।